आज हम बनाएंगे पनीर की ऐसी रेसिपी की आपको ना देखते ही मन लल चायेगा और भी फटाक से बनाएंगे तो इस रेसिपी बनाने में बिलकुल भी टाइम नहीं लगता है बहुत जल्दी भी बन जाती है और भावा रेस्टुरेंट या फियू के होटल वाला टेस्ट आएगा तो चलिए दोस्तों देरी किस बात की करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट है लो एव्रिवन वेल्कम बैक तो माई चैनल कुझ की रसोई सो दोस्तों बनाते हैं बिलकुल धावा रेस्टुरेंट जैसी पनीर की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमने डियर सो हुन् lyri ले लिए था इसको लंबे साइज में कट कराः आप चीजह का जाना प्नीर साइज में कट कर ऐंगे और ओर एंबनाटै और से एंधेिन्द साहलिक. तो चलिए दोस्तो सारी चीज़े रेडी हो चुकी है तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ और फटाक से यह रेसिपी बनाते हैं अब यहां पर हम डालेंगे सरसो का तेल ही डालना इसना बहुत यह अच्छा टेश्ट आता है तो यहां तेल डाल दिया है तो चलिए दोस्तों अब इसे तेल गरवने देते हैं सो ये लीजिये friends भहुत ये चील गरभ तक्षम अब गर्म हो चुका है तो एक चमच डाल देंगे हम जीजी रहा थोड़ा से हिंग डाल देंगे रेख्ज अब इस प्षार डाल देंगे तो य यह ले लूगे और फिर ढाल दोंगे इसमें पहले हम इसलिए डाला क्योंकि चल जाता इस दी डाला अब हम इसको आराम से दिर दिर आप ज़र अच्छे से फ्राय करेंगे तो यह लीजिए दोस्तो प्याज और ले लाज ना बहुत अच्क्छ सब्लाइ तो चलिए दोस्तों अब क्या करेंगे उसको भी ज्यादा भूनेंगे नहीं हम इसको सॉल्टी कर लेंगे तो आप देख सकते हैं शिम्ला मिर्च भी अच्छे से सॉल्टी हो चुकिया यह देखिए बहुत ही बड़ी लगए देखने में यह देखिए तो चलिए दोस्तों तो चलिए दोस्तों इसको भी थोड़ी दिर के लिए अच्छे से भुनने देंगे तयार हो चुकिया और सारी चीज़े परफेक्ट तरीके से हो चुकिया तो अब यहां पर ड्राय मसाले एड़ करेंगे तो सबसे पहले एक चौथा चमच ले लेंगे हम हल्दी पाउडर औ और आजी चमच ही रे लेंगे धनी पाउडर यहां पर सबस्वीक आनुसार लेंगे लें कि जैसा आप नमक खाते हो ना डाल सकते हैं तो यहां पर डाल दिया है अब मैं आप दयें сиг्ड फ्रेंट किया करेंगे और फ्रैंट टे अब ग tablespoon समच शली एक शली शली देख नह एक तो चलिए दोस्तों अब मैं इस मसाले के साथ ना अच्छे से पहला एक मिनट के लिए बुल लूँगी यह लीजिए एक मिनट हो चुकिया और जो हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से बुनके तैयार हो चुके सारी वेज़िटेवल में तो फ्रेंट्स अब हम क्या करेंगे जो इस तरीके से बनाएं बहुत ही बड़ी आ बिल्कुल भी टायम नहीं लगता है जब भी आपके महमान आजाए ना घर में और आपको कोई सब्जी समझ में नहीं आ रही हो तो आपने इस तरीके से जटापट बनागा अपने महमान को खिलाएंगे ना सच बता रहेंगा आप आपके महमान खुश हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों यहां पर मैंना दो मिर्च बीच में से पाट करके डाल दी थी और बहुत इचा टेस्ट आता है हरी मिर्च का भी इसमें और सारी चीज अच्छे से मिला लिए तो चलिए दोस्तों एक मिनट के लिए फिर से हम इसको प अधाबा से या फिर रैस्ट्राइन से लेका हैं कितनी प्यारी लग रही है देखने में बहुत ही टेस्टी लग रही है तो अपने घर में बनाकर जरू खाए तो चलिए दोस्तों सब्जी बनके तयार हो चुके तो फ्लेम को आफ कर लेंगे और फटा पट से इसको एक बहुत ही देखने में सुंदर लग रही है तो आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लग लग रही है बिलकुल धावा रेस्ट्रेंट जैसी तो स्वाधी वही है तो एक बाद फ्राइस जरू करना और देखे मुझे बिलकुल भी टाइम नहीं लगा और फटाक से बनके तयार ह हो चुकी है तो जब भी आपके घर मेहमान आ जाए है फिर खुद का ही मन कर जाता है कभी-कभी इस तरह की सब्सक्राइब करना अब भर बर के लाइक कर देना कमेंड बॉक्स में जरूर बताना कि हमारी पनीर की नई रेसिपी आपको कैसी लगी जाए शेयर करना तकि बाग कि लोग भी अपने घर में मना कर खा सके और इंजॉय कर सके फुल वाच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक्यू सो मच बड़े हो तो आसी बाद दे धेर सारा प्यार दे मिलेंगे नेक्स वीडियो को साथ न्यू रसिपी के साथ तक के लिए बाबाई टेक के लिए लव य अजूल